हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार Junior Accountant यानी कनिष्ठ लेखाकार भर्ती प्रतियोगी परीक्षा के लिए विज्ञान विषय की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और आप लोगों को पता होगा कि विज्ञान के 25 क्वेश्चन आने वाले हैं जो कि 75 अंकों के रहेंगे और आप लोगों की जो एग्जाम डेट है वो भी घोषित हो चुकी है। तो लगातार आप जो है इन महा मैराथन क्लासेस के साथ में जुड़े, क्योंकि मैं आप लोगों का जो है ये कोर्स आपके 11 फरवरी से पहले पहले करवाने की पूरी कोशिश करूंगा और बड़ी-बड़ी क्लासेस लेकर के आपका जो है कंप्लीट सिलेबस करवा दिया जाएगा। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अपने पहली यूनिट को, जिसके अंतर्गत आपको पढ़ना था भौतिक रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में, ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाओं के बारे में और साबुन अपमार्जक और पेस्टिसाइड्स के बारे में पढ़ना था। साबुन अपमार्जक हो चुका है, पेस्टिसाइड को मैं आगे एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो टॉपिक है उनके साथ डिस्कस करने वाला हूं। और आप लोगों को बता दूं कि आज अपन पढ़ने वाले हैं कार्बन और उसके जो महत्वपूर्ण यौगिक है उनके बारे में अपन बात करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को करते हैं शुरू। उससे पहले आप लोगों को बता दूं कि यदि आप लोगों ने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है या आप लोगों ने हमारे नोट्स तो बाय कर लिए लेकिन अब नोट्स में कहीं ना कहीं दिक्कत आ रही हो, तो आप लोग जो है इन वीडियोस को जरूर देखें, ताकि आप लोग जो है अपने कंटेंट के अंदर कहीं पर भी कॉन्सेप्ट आपके कोई डाउट रहे, कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा हो, तो आपका वीडियो से कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए। हाँ, किसी विद्यार्थी के दिमाग में आ सकता है कि सर नोट्स कहाँ से लेंगे, तो देखिए नोट्स जो है आपको हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करना होगा और व्हाट्सएप नंबर है हमारा, मैं यहाँ लिख देता हूं एक बार, seven zero seven three one five three nine three seven. इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज करिएगा, आप लोगों को ये जो पीडीएफ नोट्स यहाँ पढ़ाए जा रहे हैं ये मिल जाएंगे। हाँ जरूर पेड है, सीधी सी बात है, कोई फ्री में नहीं दूंगा मैं, क्लियर, क्योंकि भाई साहब क्लास फ्री में हो सकती है लेकिन नोट्स फ्री में नहीं दे सकते। और आज की क्लास को करते हैं शुरू। अब सुनिएगा, पूरा कंटेंट पर फोकस करिएगा अब, है ना। अब इधर उधर की बातों को छोड़िए और एकाग्रचित्त होकर के बैठ जाइए और समझने का प्रयास करेंगे काफी अच्छे से। थोड़ा सा छोटा कर देता हूं, है ना, ये लीजिए आ गया है अपने पास में, एक मिनट बस, ये एक सेकेंड आ रहा है आपका कंटेंट, ये ये लीजिए। चलो अब बात करते हैं आज का टॉपिक क्या है अपना, तो कार्बन एवं उसके महत्वपूर्ण जो यौगिक हैं उनके बारे में अपन बात करेंगे। तो कार्बन एवं उसके महत्वपूर्ण यौगिक एक टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को बता दूं कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो जो है हर एग्जाम के अंदर आया हुआ है, आपके एग्जाम में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, एक या दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड आएंगे ही।
देखिए, बात करते हैं अपने सबसे पहले तो 1828 के अंदर, कब? 1828 के अंदर एक वैज्ञानिक हुए वॉलर नामक, कौन? वॉलर। जैसा कि आप ह लिख के वॉलर लिखते हैं ना, तो इसमें पढ़ा जाएगा वॉलर नामक वैज्ञानिक। तो वॉलर नामक एक वैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने अकार्बनिक पदार्थों जैसे कि आपका लिया गया था अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट। क्या लिया गया था? अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट, इन दोनों को लेकर के एक गर्म कर दिया गया और गर्म करने के बाद में प्रयोगशाला में प्रथम कार्बनिक यौगिक जो है आपका यूरिया, वो प्राप्त किया था। तो ऐसा माना जाता था 1828 में इन वोहलर नामक वैज्ञानिक के प्रयोग करने से पूर्व कि आपके जो कार्बनिक यौगिक होते हैं, कार्बनिक पदार्थ होते हैं, वो केवल और केवल जीव जंतुओं से ही मिलकर के बनते हैं। यानी जो जीव जंतु नष्ट हुए हैं, जिनकी डेथ हो गई है, जैसे हड्डियां वगैरह गल जाती है, उनसे ही कोई ना कोई कार्बनिक पदार्थ बनाया जा सकता है, इसे प्रयोगशाला में तैयार नहीं किया जा सकता। तो हमारे वोहलर नामक वैज्ञानिक हुए जिन्होंने 1828 के अंदर कुछ अकार्बनिक पदार्थों को लिया। क्या लिया? अकार्बनिक पदार्थों को लिया, जिसके अंदर आपका अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट है। अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट की अभिक्रिया करवाई और एक कार्बनिक पदार्थ को उत्पन्न किया और वह कार्बनिक पदार्थ था यूरिया। कौन सा था? यूरिया। तो पूरे की पूरी धरती के ऊपर पहला ऐसा कार्बनिक पदार्थ जिसे प्रयोगशाला के अंदर तैयार किया गया, वो कौन सा था? यूरिया था। कौन सा था? यूरिया था। अब बात करते हैं कि जो हमारे पास में potassium sulphate, sorry ammonium sulphate और पोटेशियम साइनेट है, इनकी अभिक्रिया कैसे हुई थी और इनके सूत्र क्या है और अमोनिया का सूत्र क्या है, क्योंकि ये चीज भी हमसे पूछी जाती है। तो देखिएगा, आपका अमोनियम सल्फेट होता है NH4 whole twice SO4। क्या होता है? NH4 whole twice SO4। इसकी अभिक्रिया हुई पोटेशियम साइनेट के साथ में, KCNO के साथ में। किसके साथ में? KCNO के साथ में। ये है आपका पोटेशियम साइनेट। पोटेशियम साइनेट और अमोनियम सल्फेट की अभिक्रिया हुई और इसको गर्म किया तो बन क्या गया आपका? अमोनियम साइनेट बन गया। क्या बन गया? अमोनियम साइनेट बन गया और पोटेशियम सल्फेट बन गया। यानी पोटेशियम और अमोनियम ने एक दूसरे को रिप्लेस कर दिया। तो जैसे ही आपका अमोनियम साइनेट बना, अब अमोनियम साइनेट का फॉर्मूला क्या है? तो NH4CNO। क्या नाम है इसका? फॉर्मूला क्या है? NH4CNO। इसकी अभिक्रिया हुई और एक आपका बन गया पोटेशियम सल्फेट। तो अमोनियम साइनेट और पोटेशियम सल्फेट जो है ये बन चुके थे। अब जैसे ही अपन ने अमोनियम साइनेट NH4CNO जो कि है अमोनियम साइनेट, इस अमोनियम साइनेट को गर्म किया, क्या कर दिया? गर्म। केमिस्ट्री के अंदर आपका जो ये त्रिभुज बनाते हो ना आप ऐसे एरो के ऊपर, ये किसी भी अभिक्रिया में आपने देखा होगा, है ना? तो याद रखना कि जब आप इस एरो के ऊपर त्रिभुज बना देते हो तो उसे क्या कहा जाता है? गर्म करने का ये साइन है। बेसिकली क्या है? गर्म करने का एक साइन होता है। तो NH4CNO अमोनियम साइनेट को गर्म किया तो गर्म करने पर बन गया यूरिया। क्या बन गया? यूरिया। और यूरिया का फॉर्मूला क्या है? NH2CONH2। ये याद रखना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पहला कार्बनिक पदार्थ है जो प्रयोगशाला के अंदर तैयार हुआ है और ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार एग्जाम्स के अंदर, आपके एग्जाम में भी आ सकता है। तो अभी तक आपको क्या बता दिया कि अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट की अभिक्रिया करवाने पर क्या बनता है? तो एक कार्बनिक पदार्थ बनता है जो यूरिया कहलाता है। यूरिया का फॉर्मूला क्या है? NH2CONH2, याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं अब, तो आगे आ जाता है आपके अब जो हमारे पास में कार्बनिक परमाणु है, जो भाई आपकी ये पूरी कार्बनिक अभिक्रिया होती है ना, मतलब पूरी की पूरी, एक मिनट है ना, ये बस अब अच्छे से फिट हो गया। देखो हमने अभी समझा कि किस प्रकार से अकार्बनिक यौगिकों से अपन ने कार्बनिक यौगिक प्रयोगशाला में तैयार कर लिया, इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। बड़ी बात यह है कि जो पूरी की पूरी आवर्त सारणी है उसमें 118 तत्व है। कितने तत्व है? 118 तत्व पाए जाते हैं और उन 118 तत्वों में से केवल एक तत्व ऐसा है जिसने पूरी एक अलग से केमिस्ट्री खड़ी कर रखी है। आपको पता होगा केमिस्ट्री के तीन भाग हैं, फिजिकल केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, कार्बनिक, अकार्बनिक और भौतिक रसायन। तो आपका भौतिक रसायन और अकार्बनिक रसायन तो 117 तत्वों से होती है, जबकि एक कार्बनिक रसायन पूरी की पूरी अलग से केमिस्ट्री है जो केवल और केवल एक कार्बन परमाणु ऐसा है जिसके साथ में दो चार और परमाणु जुड़ते हैं और पूरी एक अलग से ही आपकी केमिस्ट्री बना के रखती है। तो अब ऐसा क्या है कि कार्बन की वजह से एक अलग से ही पूरी केमिस्ट्री खड़ी हो गई जिसके ऊपर अलग से पीएचडी की जाती है, जिसको अलग से पढ़ाया जाता है। कोटा जैसे आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि वहां केमिस्ट्री के अलग-अलग तीन टीचर आ रहे हैं। तो ऐसा क्या है? तो बात करते हैं कार्बन परमाणु की विशेषताओं की कि कार्बन के पास ऐसा क्या होता है जो दूसरे परमाणुओं के पास नहीं होता है। तो देखिए पहला पॉइंट, आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक है कार्बन का छह, ये कोई बड़ी विशेषता नहीं है, ठीक है। हाँ, आवर्त सारणी के अंदर कार्बन का परमाणु क्रमांक क्या है? छह, ये याद रखना। तथा इसके छोटे आकार के कारण सिग्मा व पाई बंधों द्वारा द्विबंध एवं त्रिबंध का निर्माण भी करता है। तो ये बात आपको याद रखनी है कि कार्बन छह नंबर पर आता है। दूसरा, इसका छोटा आकार होता है। क्या होता है? छोटा आकार होता है। और छोटा हो आकार है, छोटी सी साइज है, इस वजह से यह सिग्मा और पाई बॉन्ड यानी डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का निर्माण भी करता है। कौन करता है? कार्बन करता है। अब इसका प्रतीक क्या है? तो कार्बन का प्रतीक होता है सी, ठीक है। यह कौन से वर्ग में स्थित है आवर्त सारणी के? तो फोर्टीन्थ नंबर जो वर्ग है, चौदहवें नंबर पर जो वर्ग आता है उसके अंदर ये स्थित है। यह कौन से आवृत में स्थित है, कौन से पीरियड में स्थित है? तो सेकंड आवृत, सेकंड पीरियड के अंदर कार्बन आपका उपस्थित है। इस कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है one S two, two S two, two P two, ये याद रखना, one S two, two S two, two P two, clear. अब ये कैसे लिखा जाता है इसके लिए तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री पूरी पढ़नी पड़ती है, लेकिन हमें तो केवल और केवल Junior Accountant exam क्वालिफाई करना है, और क्वालिफाई करना है तो हमें जो जो चीजें पता होनी चाहिए वो सफिशियंट है। तो आपको बस ये याद होना चाहिए कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है, one S two, two S two, two P two, clear. इसकी संयोजकता कितनी है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, चार। ये ही एक ऐसी विशेषता है जिसके कारण ये इतनी बड़ी जो पूरी केमिस्ट्री खड़ी हो रही है, ठीक है। तो इसकी संयोजकता कितनी है? चार है। जल्दी से बोलेंगे इसकी संयोजकता कितनी है? चार है। और इसकी ज्यामिति कैसी होती है? तो कार्बन जो है उसकी ज्यामिति होती है समचतुष्फलकीय। कैसी होती है? समचतुष्फलकीय। इसकी आकृति कैसी है, ज्यामिति यानी ज्योमेट्री कैसी है, ये दिखता कैसा है? तो समचतुष्फलकीय दिखता है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं तो प्रत्येक संयोजकता के मध्य जो बंध कोण होता है वो कितना होता है? तो 109 डिग्री 28 मिनट। कितना? 109 डिग्री 28 मिनट का होता है। तो ये बात आपको याद रखनी है। सर ये संयोजकताओं के बीच में कौन कैसे? देखो भाई, ये रहा आपका कार्बन, इसकी चार संयोजकताएं ऐसे रहती है, तभी तो ये देखो समचतुष्फलकीय बनेगा, ये ये बना, क्लियर, ये ऐसे जुड़ के, तो ये इस प्रकार से फलकीय बनता है। अब ये जो समचतुष्फलकीय है, इस समचतुष्फलकीय के अंदर ये देखो, ये एंगल, ये एंगल कितना होता है, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला, ये वाला, ये एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट। ये जो 28 के ऊपर डैश लगा हुआ है इसे अपन मिनट पढ़ते हैं, तो 108 डिग्री, सॉरी 109 डिग्री 28 मिनट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अपन देखिएगा आगे, ये रहा डायग्राम आपका पूरा मैंने बना भी रखा है, ये देख लो, ये रहा। ठीक है, कार्बन बना दिया, चारों तरफ हाइड्रोजन जोड़ दिए तो बन गया मेथेन, जिसे अपन सी एच फोर कहते हैं। ये एक सीएनजी का बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है जिसके बारे में कल भी बताया गया है। ठीक है, तो कार्बन की चार संयोजकताओं पर चारों हाइड्रोजन जोड़ दिए, 109 डिग्री 28 मिनट का कोण है, और जब चार हाइड्रोजन जुड़ जाए तो उसे कहते हैं मेथेन। क्या कहते हैं? मेथेन कहते हैं। और methane CNG compressed natural gas का एक महत्वपूर्ण घटक है। नेक्स्ट आ जाता है कि कार्बन कार्बन से जुड़ करके शाखित, अशाखित एवं चक्रीय यौगिकों का निर्माण कर सकता है और इसे अपन श्रृंखलन कहते हैं या कैटिनेशन कहते हैं। ये एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये केवल और केवल एक कार्बन ऐसा परमाणु है जिसकी विशेषता है, क्योंकि कार्बन जो है दूसरे परमाणु भी ऐसा छोटा मोटा श्रृंखलन कर सकते हैं, लेकिन कार्बन एक ऐसा यौगिक है जो बहुत बड़े बड़े जो है कार्बन के साथ में जुड़ करके, मतलब सी सेवनटीन, सी एटीन, साबुन का देखा था ना, सी एटीन तक जा रहा था, सी तेरह से लेकर के सी पचास, सी साठ, फ्लोरीन वगैरह जो होते हैं इसके अपर रूप है, उसमें बहुत सारा जो है कार्बन अलग अलग जुड़ता है, साठ, पचास, सत्तर, अस्सी तक कार्बन इसमें जुड़ते हैं। तो इतना लंबा श्रृंखलन करने की जो कैपेसिटी है या चक्रीय निर्माण करने की कैपेसिटी है, शाखित अशाखित किसी भी प्रकार का जो है ज्यामिति बनाने की कैपेसिटी है, वो किसकी है? तो वो आपके है इसी श्रृंखलन प्रक्रिया के द्वारा कार्बन की केवल और केवल। इसके अलावा कोई ऐसा यौगिक नहीं है। वैसे सल्फर भी होता है जो एस एट बनाता है, कितना बनाता है? एस एट। ऐसे ही फॉस्फोरस होता है जो पी फोर बनाता है, ठीक है। और भी होते हैं लेकिन अपने को ये ज्यादा याद रखने हैं, बाकी दो तो सभी जगह होता ही है। देख लो, ऑक्सीजन है आपका, क्लोरीन है, नाइट्रोजन है, इस प्रकार से, ठीक है। तो ये श्रृंखलन की प्रकृति सबसे ज्यादा किसमें देखी जाती है? कार्बन के अंदर। और ये कुछ ऐसी विशेषताएं हैं, जैसे देखो श्रृंखलन की विशेषता, इसके अलावा इसकी संयोजकता, ये ऐसी विशेषताएं हैं जिसकी वजह से पूरी की पूरी एक अलग से केमिस्ट्री खड़ी हो गई है। आगे बढ़ता हूं मैं अब देखिएगा, आज कोशिश करेंगे कि अपन जो है इस टॉपिक को पूरा कर देवे और अगला टॉपिक जो है अपना उसको अपन चालू कर देवे, है ना। चलिए देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे जो है ये एक गोल और बेंजीन और मतलब आपके चक्रीय, शाखित, अशाखित यौगिक बनाता है। ये देखिए आपके सामने है अशाखित श्रृंखला, ये बना रखी है, देख लो कार्बन कार्बन कार्बन, चार कार्बन थे, चारों कार्बन के अलग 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 हाइड्रोजन जुड़ गए और इस प्रकार से बन जाता है। तो ये एक अशाखित श्रृंखला का यौगिक है। ये चीज ध्यान रखना कि कार्बन हमेशा अपने साथ में चार बॉन्ड बनाता है, बस ये चीज याद रह गई तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि कार्बन की संयोजकता कितनी है, चार संयोजकता होती है। तो ये ऑब्वियस सी बात है कि आपके चार ही क्या करेगा, क्या करेगा, अरे भाई क्या करेगा, चार ही आपके अलग अलग कंपाउंड्स को अपने साथ में जोड़ने का काम करेगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है। चलिए फिर देखो शाखित श्रृंखला भी, अब इसमें तो क्या था, अशाखित था भाई, कार्बन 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 सीधे सीधी श्रृंखला जोड़े जा रहे थे और कुछ नहीं। अब शाखित में क्या होगा, तो आपको पता है कि शाखाएं निकलेगी। तो देखो ये रही शाखा, जैसे कार्बन था ये कार्बन था, फिर ये कार्बन जो है आगे जाकर के दो शाखाओं में टूट गया, देखो टूटा कि नहीं। तो इस प्रकार से ये शाखित श्रृंखलाओं का भी निर्माण कर सकता है। इसके बाद में चक्रीय यौगिक का भी ये निर्माण करता है। क्या करता है ये, चक्रीय यौगिक का भी निर्माण करता है। ये लो चक्रीय यौगिक आ गया, ये देखिए, ये देखो कार्बन, फिर ये इधर जुड़ा कार्बन, फिर ये इधर जुड़ा कार्बन, फिर ये इधर जुड़ा कार्बन और ये कार्बन। तो ये एक क्या हो गया आपका, चक्रीय यौगिक हो गया। कार्बन का कैसा यौगिक हो गया, चक्रीय यौगिक हो गया। इनका नामकरण कैसे किया जाता है अभी आगे आ जाएगा, तब अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे, है ना। चलो फिर आपका ये आ गया बेंजीन, ये देखो देखा हुआ है बेंजीन, तो बताया था मैंने, इससे पहले भी बताया, ये रहा बेंजीन आपका, ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। और ऐसा स्ट्रक्चर याद नहीं रहे तो बेंजीन कैसे याद रखोगे, ये ऐसे, ये रहा, बस सॉरी एक इसको कहीं कुछ नहीं करना, बस ये ये रहा, ये बेंजीन है, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि ये जो डबल बॉन्ड बनते हैं ना, ये देखिए ये रहा, एक यहां और आएगा, ये तीनों डबल बॉन्ड जो है ऐसे घूमते रहते हैं, रेजोनेंस के अंदर होते हैं और हर बार एक अलग स्थिति रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब अभी जैसे देखा तो यहाँ है, अभी आगे अगर अपन और एक डायग्राम बनाएंगे तो उसमें ये डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ऐसे डबल बॉन्ड इसके अंदर चलते रहते हैं और चलते रहने के कारण ही मैंने बीच में एक गोला बनाया है। हालांकि ये बहुत ज्यादा डीप लेवल पर जाकर के केमिस्ट्री की बात है, इतना डीप में आपको नहीं जाना है, ठीक है।
जितना बताया जा रहा है उतना भी याद हो गया तो आपका काम हो जाएगा। ये लो, एक ये चीज याद रखना कि कार्बन परमाणु जो है वो कार्बन परमाणु से जुड़ करके एकल बॉन्ड, द्विबंध या फिर त्रिबंध, तीनों प्रकार के बॉन्ड बनाने की कैपेसिटी किसके पास में है? तो कार्बन के पास में है। कार्बन कैसा कंपाउंड है? जो अपने ही साथ में सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, तीनों के तीनों बॉन्ड बना करके आपस में जुड़ सकता है। जैसे ये देखिए एल्केन में जुड़ गया। अब एल्केन का मतलब ही होता है सिंगल बॉन्ड के कंपाउंड। एल्केन का मतलब ही क्या होता है? सिंगल बॉन्ड के कंपाउंड। एल्केन, एल्किन और एल्काइन क्या होते हैं, इनके सामान्य सूत्र क्या है, इनको कैसे पहचानेंगे, पूरी डिटेल के अंदर आगे आ रहा है। रिलैक्स रहिएगा, है ना, डरना मत। और सर एल्केन की होवे, अरे की नहीं होवे, सामान्य सी चीज है, याद हो जावे ली। हमारा कॉन्फिडेंस है, आज तक याद कराई है, आपने भी करा देगा। आगे देखो एल्केन। अब एल्केन जो है ये देखो सिंगल बॉन्ड से बना हुआ होता है। ज्यादा मारवाड़ी यूज नहीं कर सका क्योंकि यह साइंस है, एटा की पढ़नो आपड़े विज्ञान पढ़वे है न, घणी मारवाड़ी बोली तो हजम में ही नहीं आवे। हाँ पढ़ियो के विज्ञान में काटा काबू। ठीक, आगे देखो एल्कीन है तो डबल बॉन्ड, और अगर एल्काइन है तो फिर ट्रिपल बॉन्ड। तो आपको याद क्या रखना है? आपको याद रखना है कि अगर कहीं पर एन वर्ड आ रहा है, क्या आ रहा है लास्ट में आप पढ़ोगे तब एन, जैसे alkane, methane, propane, butane, hexane, तो जब एन वर्ड आ जाए तो आप समझ जाइए कि ये सिंगल बॉन्ड की बात हो रही है। अगर वर्ड आ जाए आपका इन, जैसे एथीन, मैथीन, प्रोपेन, ब्यूटेन, मैथीन नहीं होता इसलिए नहीं बोला, ठीक है, प्रोपेन, ब्यूटेन, हेक्सेन, इस प्रकार से, तो इन वर्ड आ रहा हो तो आप समझ जाइए कि डबल बॉन्ड आएगा लास्ट में। क्या आएगा अंदर? डबल बॉन्ड का कोई कंपाउंड है। और अगर आपका आईना आ जावे, क्या आ जावे? आईना आ जावे, तो आप ट्रिपल बॉन्ड समझ जाइएगा। यानी अगर आइन वर्ड आ जावे, जैसे एल्काइन, ब्यूटाइन, हेक्साइन, प्रोपाइन, ब्यूटाइन, ऐसे ही आपका हेप्टाइन, ऑक्टाइन, नैनाइन, डेकाइन, इस प्रकार से अगर लास्ट में आइन शब्द आ रहा हो तो आप समझ जाइए कि उस कंपाउंड के अंदर, उस यौगिक के अंदर कार्बन कार्बन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड यूज हुआ है। ट्रिपल बॉन्ड यूज होगा तो आइन शब्द आएगा, डबल बॉन्ड यूज होगा तो इन शब्द आएगा, और अगर सिंगल बॉन्ड है, एकल बंध है, तो एन शब्द आएगा। तो एन, इन और आइन क्या होते हैं ये समझ में आ गए होंगे। अभी आगे आईयूपीएसी पढ़ेंगे तब आपको और अच्छे से ये सभी दिखना शुरू हो जाएगा और आप नींद में भी इनके आंसर सही दोगे, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। आपको केवल और केवल लगातार पढ़ते रहना है, एकाग्रचित होकर के।
हाँ, एक मेरा सजेशन है कि जिस भी विद्यार्थी ने पीडीएफ नोट्स ले लिए हैं या जिसने नहीं लिए हैं, वो अगर लेना चाहता है तो ये जो मेरा नंबर है seven zero seven three one five three nine three seven, इसके ऊपर एक बार मैसेज कर दीजिए, आपको पीडीएफ नोट्स का बता दिया जाएगा, चार्ज लगेगा, सीधी सी बात है, फ्री में नहीं देंगे। तो आप क्या करिए, फिर नोट्स निकालिए और जो ये वीडियो की स्पीड है इसको दो गुना करिए और लगातार पहले एक बार नोट्स पढ़ लीजिए, उसके बाद में वीडियो देखते हुए चलिए दो की स्पीड से, आपका पूरा का पूरा दिमाग के अंदर साइंस जो है फिट हो जाएगा और 25 में से 20 से ज्यादा क्वेश्चन तो सही करके ही आओगे, ये मैं आपको दावा दे सकता हूं, अगर आपने ये जो है पूरे के पूरे अच्छे से पढ़ रखा है, समझ रखा है तो ठीक है। चलिए देखिए अब आगे बढ़ते हैं अपन। ये आ गया अपने पास में अब क्या, तो ये आ गया है आपका अब हाइड्रोकार्बन्स का पूरा वर्गीकरण, जिसको बहुत अच्छे से समझेंगे। जो ये अभी एल्कीन एल्काइन में चिल्ला रहा था ना, ये सब अब आएंगे आपके, है ना, डरना मत। ये देखिए अब ये लो, बात करते हैं अब पहले तो अपने सात पॉइंट जो है कार्बन की विशेषताओं के वो हो चुके हैं। आठवीं विशेषता क्या कहती है? आठवीं विशेषता कहती है कि कार्बन जो है वो परमाणु के विद्युत ऋणता हाइड्रोजन परमाणु के लगभग समान होने के कारण यह हाइड्रोजन परमाणु के साथ इलेक्ट्रॉन की बराबर साझेदारी के द्वारा सहसंयोजक बंध का निर्माण करके हाइड्रोकार्बन बनाता है। तो जो आपके सिलेबस में हाइड्रोकार्बन शब्द यूज हुआ है, हाइड्रोकार्बन का मतलब क्या होता है? तो कार्बन और हाइड्रोजन से मिल करके बने हुए यौगिक को हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। वैसे भी आप थोड़ा सा भी हल्का सा भी दिमाग लगाओगे तो हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन, कार्बन मतलब कार्बन, तो हाइड्रोजन और कार्बन के योग से बने हुए यौगिक को हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। यहां पर विद्युत ऋणता वर्ड यूज हुआ है जो मैंने आपको पहले समझा रखा है। तो अब आपको समझ में आ जाएगा कि भाई आपके पास में कार्बन और हाइड्रोजन की विद्युत ऋणता लगभग बराबर होती है, और जब कार्बन और हाइड्रोजन की विद्युत ऋणता लगभग बराबर है तो ये अपने इलेक्ट्रॉन का क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेंगे, साझेदारी करेंगे। अब इलेक्ट्रॉन की अगर साझेदारी हो रही है तो सीधी सी बात है कि किसी के भी ऊपर ना तो प्लस साइन आएगा ना ही नेगेटिव साइन आएगा। अगर कोई एक कंपाउंड लेकर के जाता तो होता पॉजिटिव और नेगेटिव साइन, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन क्या है समझ में आ गया। और कार्बन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता बराबर है, इसलिए ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे। इलेक्ट्रॉन को शेयर करने से क्या होगा कि ना तो कार्बन के ऊपर ना ही हाइड्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा, ना ही कोई पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो देखिए ये रहा अपना कार्बन, इसके साथ में चार हाइड्रोजन इस प्रकार से जुड़ गए।
अब यहाँ पर क्या हुआ है, हाइड्रोजन ने अपना इलेक्ट्रॉन और कार्बन ने अपना इलेक्ट्रॉन शेयर कर दिया, तो ये बॉन्ड बन गया। तो मैंने यहाँ लिखा है, देखो ये जो क्रॉस करके मैंने कार्बन क्रॉस करके जो इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट किए हैं वो क्रॉस इलेक्ट्रॉन किसके हैं, कार्बन के, और जो डॉट करके इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट किए हैं वो है हाइड्रोजन के। तो कार्बन और हाइड्रोजन ने अपने एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके क्या कर दिया, तो एक बॉन्ड बना दिया। अब इस बॉन्ड को बनाने से क्या हुआ कि कार्बन की जो आठ संयोजक, भाई आठ इलेक्ट्रॉन पूरे होने चाहिए थे, अष्टक नियम यही कहता है। अब ये बेसिक चीज है, थोड़ी सी नहीं पता हो तो टेंशन मत लेना, याद कर लो। अभी कार्बन कहता है कि उसके पास में आठ जो है इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, और हाइड्रोजन क्या कहता है कि मेरे पास में दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। वैसे होते कितने हैं कार्बन के पास, चार, और हाइड्रोजन के पास एक। इसका मतलब हाइड्रोजन को भी एक चाहिए और कार्बन को चाहिए चार। तो इसलिए क्या करते हैं कि ये चार हाइड्रोजन इधर जुड़ जाते हैं, चारों के चारों हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे रहे हैं, तो चार तो थे और चार और आ गए हाइड्रोजन के, कितने हो गए कार्बन के टोटल, आठ। और कार्बन क्या करता है कि अपना एक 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 इलेक्ट्रॉन इनके साथ में शेयर करता है, तो कार्बन के पास आठ पूरे थे, अब हाइड्रोजन के पास सभी चारों के पास एक एक आ गया, तो कितने हो गए टोटल, चार। इन, इनके पास में भी दो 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 इलेक्ट्रॉन हो गए। समझ में आ गई बात? इस प्रकार से ये बॉन्ड बनता है। अब आपका बात करते हैं कि ये जो हाइड्रोकार्बन बनते हैं, इन हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण कैसे किया जाता है, ठीक है। तो देखिएगा, देखिए तो हाइड्रोकार्बन एवं इसका वर्गीकरण, किसकी बात करेंगे, हाइड्रोकार्बन और इसके वर्गीकरण की अपन बात करते हैं। तो कार्बन तथा हाइड्रोजन से निर्मित यौगिक जो है वो हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, अभी बता दिया। उदाहरण देख सकते हैं, सी एच फोर आपका, सी टू एच सिक्स आपका, सी टू एच फोर है। इसी प्रकार से और भी आप कोई भी उदाहरण ले लीजिए, आपका C fourteen H twenty eight, twenty nine, इस प्रकार से कोई भी कंपाउंड आप बना सकते हैं ना रैंडमली। क्लियर। अब देखिए हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण। हाइड्रोकार्बन को अपन दो भागों में बांट रहे हैं, कितने भागों में, दो भागों में। पहला आपका भाग आ जाता है विवर्त श्रृंखला युक्त, यानी कि जहां पर आपका क्लोज्ड सर्कल नहीं बनेगा, ओपन सर्कल बनेगा। क्लियर, मतलब ये है इस टाइप से ऐसा कोई कंपाउंड बनेगा, कार्बन कार्बन कार्बन, या ऐसे श्रृंखला या शाखित वाले, इस प्रकार से कोई चक्र पूरा नहीं होगा, उसको अपन क्या कह रहे हैं, विवर्त श्रृंखला युक्त, ठीक है, जिन्हें अपन अचक्रीय हाइड्रोकार्बन भी कह सकते हैं और एलिफेटिक यौगिक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एलिफेटिक यौगिक भी कहते हैं। बात करें अपन संवृत श्रृंखला युक्त यानी क्लोज्ड चेन युक्त, तो इसको अपन कहेंगे चक्रीय हाइड्रोकार्बन या वलय युक्त यौगिक। क्लियर। अब बात करते हैं विवर्त श्रृंखला युक्त जो है, इसको भी आगे जाकर दो भागों में बांटा जा सकता है। एक है संतृप्त हाइड्रोकार्बन और एक है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन का मतलब है कि आपका कार्बन कार्बन के मध्य जो है वो एकल बंध होगा। क्या होगा? कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंध होगा। क्लियर। जिसे अपन मैथेन, एथेन, प्रोपेन इत्यादि देख सकते हैं उदाहरण के तौर पर। अगर बात की जाए आगे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की, तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को अपन दो भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? दो भागों में। कौन कौन से दो भाग? तो एक तो आपका एल्कीन और एक आपका एल्काइन। एल्कीन का मतलब है कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा। उदाहरण क्या हो जाएगा? एथीन है, प्रोपीन है। एल्काइन में क्या होगा? तो कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होंगे। कितने बॉन्ड होंगे? तीन बॉन्ड होंगे, जैसे कि एसिटिलीन, प्रोपाइन, ब्यूटाइन, इस प्रकार से। समझ में आ गई बात? तो हाइड्रोकार्बन दो भाग, विवर्त यानी कि अचक्रीय और संवृत यानी कि चक्रीय हाइड्रोकार्बन। ठीक, इसके बाद में विवृत श्रृंखला जो है उसे भी दो भागों में बांट सकते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन से होंगे? जिसमें सिंगल बॉन्ड हो। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में भी दो भाग हो जाएंगे, एक हो जाएगा एल्कीन, एक हो जाएगा एल्काइन। एल्कीन कौन से? जिनमें डबल बॉन्ड। एल्काइन कौन से? जिनमें ट्रिपल बॉन्ड। क्लियर। और जो संवृत श्रृंखला युक्त है इनके भी दो भाग हैं, एक है एलिसाइक्लिक यौगिक, ठीक है, और एक है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। इस एरोमेटिक से रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है। अब एलिसाइक्लिक यौगिक क्या होते हैं? तो ये ऐसे एलिफेटिक होते हैं जिनको जलाने पर बिना धुएं की ज्वाला के साथ में ये जलते हैं। क्या होता है? ये एलिसाइक्लिक यौगिक ऐसे एलिफेटिक होते हैं जिनको जलाने पर क्या होगा? बिना ज्वाला की धुएं, यानी धुआं जो है वो नहीं उठेगा, मतलब केवल आग लगेगी, धुआं नहीं उठेगा। क्या होगा? केवल आग लगेगी, धुआं नहीं उठेगा। तो ये जो कहा जाता है ना कि बिना आग लगे धुआं नहीं उठ सकता, वो गलत है। यहां पर देख लो, आग लगेगी लेकिन धुआं नहीं उठेगा, तो बिना धुएं की ज्वाला के साथ जलता है। और एरोमेटिक यौगिक ऐसे होते हैं जिनको जलाने पर काला धुआं निकलता है, उन्हें अपन एरोमेटिक यौगिक कहते हैं। एरोमेटिक यौगिक का उदाहरण है आपका बेंजीन। और अगर बात करें एलिसाइक्लिक का तो साइक्लोहेक्सेन वो है इसका उदाहरण। समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं तो ये था आपका पूरा का पूरा हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण, जो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा। मैं इसको छोटा करके आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। ये देखिए, आपने पूरा समझ लिया है इस चीज को और अच्छे से जो है आप नोट डाउन भी कर रहे होंगे या फिर नोट्स ले लेंगे। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट अपने पास में आ जाता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं हाइड्रोकार्बन के वर्गीकरण के बाद में। अब अपन पढ़ने जा रहे हैं जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है उनकी अपन पहचान कैसे करेंगे, उनके नियम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। और आप लोगों को जो इसमें हकल का नियम वगैरह क्या होते हैं, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है, वो चीज भी आपके सामने मैं क्लियर करने वाला हूं। देखिएगा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की पहचान। तो सबसे पहले इसकी शर्तों के बारे में बात करते हैं। तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जो है इसकी पहचान के लिए कुछ शर्तें हैं। जैसा कि पहली शर्त है कि यह एक चक्रीय यौगिक होना चाहिए। क्या होना चाहिए? चक्रीय यौगिक होना चाहिए। दूसरा, कॉन्जुगेशन सिस्टम इसके अंदर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कॉन्जुगेशन सिस्टम होना चाहिए। कॉन्जुगेशन सिस्टम के अंदर हो सकता है पाई सिग्मा पाई हो या पाई सिग्मा लोन पेयर हो या फिर पाई सिग्मा कोई पॉजिटिव चार्ज हो। ये कॉन्जुगेशन सिस्टम क्या होता है, ये आगे बहुत सारे उदाहरण हैं, इनके अंदर क्लियर किया जाएगा। अभी आपको केवल याद रखना है कंडीशन को। यह समतलीय यौगिक होना चाहिए और समतलीय यौगिक जो है वो आपको चेक नहीं कर सकते हैं, या तो इसे प्रैक्टिकली किया जा सकता है या फिर कार्बन जो है उसका आप हाइब्रिडाइजेशन देख सकें अगर, जो संकरण होता है वो sp2 होना चाहिए। अब इसका हाइब्रिडाइजेशन सीखने के लिए आपको इलेवेंथ क्लास की बहुत बड़ी थ्योरी है उसे सीखना होगा, लेकिन उतना अपने पास में मॉलिक्यूलर ऑर्बिट थ्योरी होती है वो पढ़नी पड़ेगी, V S I P R theory होती है वो पढ़नी पड़ेगी। बहुत सारी चीजें हैं जो हमें अभी नहीं पढ़नी है, हमें केवल जो है याद रखना है। हाँ, चौथा पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और चौथा पॉइंट है आपका हकल्स नियम जो है उसका पालन होना चाहिए। और बेसिकली अगर कहा जाए तो क्वेश्चन सॉल्व होता है केवल और केवल इस हकल नियम से ही। किससे सॉल्व होगा? इस हकल नियम से ही सॉल्व होता है अपना क्वेश्चन। समझ में आ गई बात? अब हकल नियम क्या कहता है कि four N plus two pi electron होने चाहिए। कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? Four N plus two pi electron अगर उस आपके जो भी कंपाउंड दे रखा है उसमें है तो फिर आप उसे क्या कहेंगे? एरोमेटिक यौगिक कहते हैं। तो चार कंडीशन कौन-कौन सी है? पहली कंडीशन है चक्रीय यौगिक होना चाहिए, दूसरा कॉन्जुगेट सिस्टम होना चाहिए, तीसरी कंडीशन है समतलीय यौगिक होना चाहिए और चौथी कंडीशन है हकल्स नियम का पालन करना चाहिए। हकल्स नियम क्या कहता है? तो four N plus two pi electron होने चाहिए। एन की वैल्यू जहां पर आप जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक कोई भी ले सकते हो।
अब इसके उदाहरण जो बता रहा हूं वो सीधे सीधे याद रख लेना कि ये एरोमेटिक है, क्योंकि इन्हीं उदाहरणों में से आपके एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यह हकल नियम का पालन करता है या नहीं करता। तो जो भी यौगिक मैं बता रहा हूं उन्हें आप डायरेक्ट याद कर लेना, टिक कर देना कि हाँ ये है बस, ठीक है। जैसे देखिए आपके सामने लेकर के आ रहा हूं मैं, एक मिनट है ना, ये एक मिनट, ये लीजिए, सब आ गए। सबसे पहले बेंजीन, बेंजीन का डायग्राम ये रहा, और इसके अंदर अगर आप अब देखना चाहें, पहला चीज मैंने क्या बताई थी कि चक्रीय सिस्टम होना चाहिए, तो चक्रीय है, समतलीय ये होता ही है, दो चीज गई। अब एक बचता है कि इसमें four N plus two pi electron है या नहीं, और दूसरा आपका इसके अंदर बचता है कि यह जो है कॉन्जुगेशन सिस्टम को फॉलो कर रहा है या नहीं। तो देखिए कॉन्जुगेशन सिस्टम कहता है कि ऐसा सिस्टम होना चाहिए जैसे देखो पाई है, फिर छोड़िए, फिर वापस पाई है, फिर छोड़िए, फिर वापस डबल बॉन्ड है, फिर छोड़िए, फिर डबल बॉन्ड है। तो मतलब अल्टरनेट कर्मों के अंदर या तो डबल बॉन्ड चलने चाहिए, या डबल बॉन्ड और लोन पेयर चलना चाहिए, या डबल बॉन्ड और लोन सिग्मा बॉन्ड और फिर लोन पेयर चलना चाहिए। मतलब एक सीक्वेंस चलना जरूरी है। जैसे देखिए यहाँ पर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर lone pair, lone pair, single bond, double bond, double bond, single bond, double bond. तो ऐसे ये जो सीक्वेंस चल रहा है इसी सीक्वेंस को कहा जाता है कॉन्जुगेशन सिस्टम, ठीक है। कॉन्जुगेशन सिस्टम का मतलब होता है को युग्म या संयुग्मी निकाय, ठीक है। तो ये आपको समझ में अब आ गया होगा कि कॉन्जुगेशन सिस्टम चल रहा है या नहीं। यहाँ देखो जैसे डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर लोन पेयर, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, तो चल रहा है ना सिस्टम बस। तो ये सिस्टम चलते रहना चाहिए अल्टरनेट क्रम में। अब ये तीन हो सकते हैं, हो सकता है double bond, single bond, double bond हो, हो सकता है double bond, single bond, lone pair हो, हो सकता है डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड कोई पॉजिटिव चार्ज हो। इन तीन में से कोई होना चाहिए। और चौथा जो है हकल्स नियम, जो four N plus two pi electron की बात करता है, तो देखिए यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन कब होते हैं, तो पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब है जहां कहीं भी डबल बॉन्ड आ गया वहां पर एक पाई इलेक्ट्रॉन होता है। कितने इलेक्-, पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक पाई इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अब देखिए अपने पास में यहां पर जैसे कि बात करें, सॉरी एक नहीं, अ, दो होता है, एक डबल बॉन्ड के अंदर दो पाई इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर देखिए ये रहे दो, ये रहे दो और ये रहे दो, कितने हो गए? छह, छह पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखो फोर एन प्लस टू बराबर में छह रखा तो एन बराबर आ गया वन, कितना आ गया वन। तो क्या एन बराबर वन ले सकते थे अपन? हाँ ले सकते थे। तो इसका मतलब बेंजीन जो है वो हकल्स नियम का पालन करता है। और जब बेंजीन हकल्स नियम का पालन कर रहा है तो सीधी सी बात है कि चारों कंडीशन फुलफिल हो गई बेंजीन के लिए। पहली चीज क्या थी, चक्रीय होना चाहिए, है। दूसरी चीज क्या थी, इसके अंदर कॉन्जुगेशन सिस्टम होना चाहिए, है। तीसरी चीज क्या थी कि आपका ये जो है कैसा होना चाहिए, समतलीय होना चाहिए, है। और चौथी चीज क्या थी, हकल्स नियम का पालन होना चाहिए, four N plus two pi electron होने चाहिए, तो four N plus two pi electron है। तो आप क्या याद रखोगे, एक डबल बॉन्ड के अंदर दो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्लियर, समझ में आ गई बात। ऐसे ही अब ये देखो यौगिक है पायरोल, ये है फुरेन, ये सीधा सीधा आप कंपाउंड याद रखना, ये थायोफिन याद रखना, ये है साइक्लोप्रोपाइलिन, ठीक है, ये है नेप्थिलीन। अब ये नेप्थिलीन और फ्यूरेन और पायरोल और थायोफिन ये आ चुके हैं क्वेश्चन के अंदर, क्लियर है, तो आपको पता होने चाहिए। इसके बाद में अब इन सभी को मैं समझा नहीं रहा हूँ क्योंकि ये याद ही करने पड़ेंगे, अब इतना समय नहीं है कि आपको ये समझाने बैठूं मैं, और क्वेश्चन लेकर आया हूँ, दिखाता हूँ फिर मैं। देखो ये है पिरिडिन, ये है पिरिमिडिन, ये है ऑक्सोल, ये है आपका इमिडाजोल, क्या है, इमिडाजोल, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेगेटिव के पास में कितने होते हैं, तो टू पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। जहां भी नेगेटिव आवेश आएगा वहां पर टू पाई इलेक्ट्रॉन काउंट करोगे आप, समझ में आ गई बात। तो एक डबल बॉन्ड के पास में दो पाई इलेक्ट्रॉन और एक नेगेटिव चार्ज के पास में भी दो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए ये कुछ यौगिक हैं जो आप देख लेना और याद कर लेना, ये दस बारह यौगिक है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इनको, बिल्कुल भी भूलना मत, ये बहुत काम की चीजें हैं, ठीक है। ठीक है, तो ये आपको याद रखने हैं। अब ये देखिए जैसे क्वेश्चन आया हुआ है आपके एलडीसी एग्जाम के अंदर कि एरोमेटिक यौगिक का चयन कीजिए। तो अब ऐसा जब क्वेश्चन आ जाएगा कि एरोमेटिक यौगिक का चयन कीजिए तो आप क्या करोगे, सबसे पहले ये चेक करोगे कि चक्रीय है या नहीं, तो चारों के चारों चक्रीय है। दूसरा आपका क्या था, कॉन्जुगेशन सिस्टम होना चाहिए। अब कॉन्जुगेशन सिस्टम देखिए तो डबल बॉन्ड फिर सिंगल फिर डबल बॉन्ड है क्या, नहीं है। लेकिन इधर से चलते हैं, अगर देखो डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड फिर पॉजिटिव फिर सिंगल बॉन्ड फिर डबल बॉन्ड फिर यहाँ पे आकर टूट रहा है, तो ये आपका क्या एरोमेटिक यौगिक है, नहीं है, क्योंकि इसके अंदर कॉन्जुगेशन सिस्टम पूरा चल नहीं रहा है। इधर देखते हैं तो देखो double bond single bond positive single bond double bond single bond double bond single bond double bond चल रहा है, तो ये हो सकता है। फिर देखिए डबल बॉन्ड और फिर सीधा आपका नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब वही है दो पाई इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो दो पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हो गए, दो पाई इलेक्ट्रॉन इसमें हो गए, दो और दो कितने हो गए चार, तो टू एन प्लस टू बराबर आ गया चार, तो four N is equal to आ गया टू, तो एन बराबर आ गया एक बटे दो। क्या एन बराबर एक बटे दो ले सकते हैं? नहीं ले सकते, क्योंकि मैंने आपको बोला था एन की वैल्यू लेंगे तो आप क्या लेंगे, zero one two three four ऐसे आप इंटीजर नंबर लेंगे, तो ऐसा एक बटे दो नहीं हो सकता, यानी ये भी आपका ऑप्शन नहीं है, ये भी गया ये भी गया। इधर देखो Double bond, single bond, positive, single bond, double bond, single bond, positive, double bond, मतलब सीक्वेंस तो इसमें भी चल रहा है। तो अब इन दोनों में से कौन सा होगा, क्लियर? अब ये डिसाइड करना है। अब ये डिसाइड होगा आपके हकल्स नियम से। किससे डिसाइड होगा? हकल्स नियम से। यहां पर देखिए कितने हैं, एक, दो और तीन, तीन ट्रिपल बॉन्ड है, सॉरी तीन है डबल बॉन्ड, तो तीन डबल बॉन्ड का मतलब हो गया छह, तो एन बराबर आ जाएगा एक। यहां पर देखें तो दो ही है तो आ जाएगा चार, तो एन बराबर वापस आ रहा है हाफ, यानी ये भी गया। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है और ये आपके एलडीसी के अंदर पूछा गया था। अब जब आपका और एलडीसी का सिलेबस एक जैसा है तो क्यों आपके एग्जाम में नहीं पूछेंगे, ये बताइए। और अब आप तो आपका पेपर भी कौन ले रहा है, R S M S S B board ले रहा है, एलडीसी का भी R S M S S B board ने लिया था। तो इसी लेवल पर जाकर के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए इस लेवल का नॉलेज आपके पास में होना चाहिए। हकल्स नियम क्या होते हैं, एरोमेटिक यौगिक क्या होते हैं, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। कॉन्जुगेशन सिस्टम वगैरह कैसे चेक करोगे अब आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट अब आपके पास में देखिए और भी है अपने पास में, मैं लेकर आता हूं और बहुत सारी चीजें हैं अपने पास, फिर इनके नामकरण की भी अपन बात करेंगे, ठीक है। ये देखिए एक और आया था, ये देखो, हकल नियम के अनुसार निम्न में से कौन सा यौगिक एरोमेटिक है। क्या पूछा था कि हकल्स नियम के अनुसार इनमें से कौन सा यौगिक है जो एरोमेटिक है। समझ में आई बात? ये भी आपके एलडीसी 2018 का क्वेश्चन है। एक ये देखिए एलडीसी एग्जाम 2018 में ये तो आया ही था, फिर ये भी एक ऑप्शन देखने को मिला था। एक ये देखो बारहवें क्वेश्चन और बना दिया, तेरहवा ये रहा, चौदहवा ये रहा। तो ये भी आपके क्या है, एरोमेटिक यौगिक हैं जो आपको याद रखने हैं। क्लियर? और इस क्वेश्चन को जो है अब आप खुद सॉल्व करिएगा। अगर आपसे ये सॉल्व होता है तो आप समझ जाइए कि हाँ अब हमें जो है एरोमेटिक कंपाउंड्स के बारे में नॉलेज हो चुका है। अब हम एरोमेटिक और हकल्स नियम से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो कर पाएंगे। ठीक है, अगर नहीं होता है तो आप कमेंट कर देना, मैं इसका आंसर बता दूंगा अगली क्लास के अंदर डिस्कस करके। अब मैं आगे चल रहा हूं तो कार्बन यौगिकों की नाम पद्धति के ऊपर आते हैं। जो कार्बनिक यौगिक हैं, जो हाइड्रोकार्बन्स है, उनकी नाम पद्धति क्या है, यानी उनके नाम जो है किस प्रकार से रखे जाते हैं, आईयूपीएसी नामकरण क्या होता है, रूढ़ पद्धति में इनका नाम क्या है और व्युत्पन्न पद्धति से इनके नाम कैसे रखे जाते थे। तो देखिएगा, एक होती है रूढ़ पद्धति, एक होती है व्युत्पन्न पद्धति और एक है आईयूपीएसी। सबसे पहले हमें आईयूपीएसी का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। यूपीएससी की बात नहीं कर रहा हूं, आईयूपीएसी की बात कर रहा हूं। और आईयूपीएसी की फुल फॉर्म है international union of pure and applied chemistry. क्या है इसकी फुल फॉर्म? तो IUPAC की फुल फॉर्म है international union of pure and applied chemistry, जो आपको नाम याद रखना है। अब आगे बात करते हैं, कुछ आपके रूढ़ पद्धति से नाम दिए गए हैं यौगिकों के, वो नाम आपको याद होने चाहिए रूढ़ पद्धति के। तो देखो जैसे सी एच फोर है, जिसे अपन मेथेन कहते हैं, उस मेथेन का रूढ़ पद्धति से नाम है मार्स गैस, क्योंकि यह दलदल से प्राप्त होती है, जिसे अपन मार्सी स्थान कहते हैं, इसलिए दलदल यानी मार्सी स्थान, तो वहां से ये प्राप्त होता है। सी एच थ्री ओ एच, जिसे अपन कास्ट स्पिरिट कहते हैं, क्योंकि ये लकड़ी के भंजक आसवन से प्राप्त होता है। C H three C W H, जिसे अपन एसिटिक एसिड कहते हैं, जो कि सिरके के लैटिन नाम एसिटम से लिया गया है, ठीक है, क्योंकि सिरका यानी C H three C W H होता है, और C H three C W H का रूढ़ नाम क्या है, एसिटिक एसिड इसका नाम मिलता है, इसलिए। इसके बाद में एच सी डब्ल्यू एच, जिसे अपन फॉर्मिक अम्ल कहते हैं, और फॉर्मिक अम्ल जो है आपका क्या होता है, तो जब आपको चींटियां, जो चींटी होती है ना वो, या फिर मधुमक्खी वगैरह जो काटती है, तो उसके अंदर जो डंक लगने पर हमारे शरीर में अम्ल जाता है, जिसकी वजह से हमारा शरीर का जिस भी भाग पर काटा जाता है वो थोड़ा सा फूल जाता है, उसके पीछे कारण होता है यही फॉर्मिक अम्ल। तो फॉर्मिक अम्ल का सूत्र क्या है, H C double O H. Clear. फिर अपन बात करते हैं लैक्टिक अम्ल की, जो आपके दूध को दही में कन्वर्ट करता है, लैक्टम दूध से ये प्राप्त होता है। तो लैक्टिक अम्ल का फॉर्मूला क्या है, H C O H C H three C double O H. तो आप इसका ऐसे भी याद रख सकते हैं, C two H four C double O, एक सेकेंड और सिंपल कर देता हूं, है ना। तो देखिए एक दो और तीन कार्बन है, तो तीन, फिर एक दो तीन यानी पांच और एक छह, तो हाइड्रोजन छह और फिर ओ थ्री, तो C three H six O three. ये अगर आप याद रख लेंगे तो आपका लैक्टिक अम्ल याद हो जाएगा। क्या याद रखेंगे, C three H six O three, जो कि आपका लैक्टिक अम्ल कहलाएगा, जो कि आपके दूध से प्राप्त होता है। क्लियर। अब बात करते हैं आइसो समूह की। तो आइसो समूह होता है C H three C H three bond bond C H. Clear. तो जहां कहीं भी इस प्रकार की आकृति आपको देखने को मिलेगी, इस प्रकार की, इसे अपन क्या कहेंगे, तो इसे अपन कहेंगे आइसो समूह। क्या कहेंगे, आइसो। ठीक है। अब ये सीधा सीधा पूछा जाता है कि आइसो समूह निम्न में से कौन सा है, तो याद रखना कि कौन सा होता है आइसो, तो इस प्रकार से आपका ट्रायंगल टाइप में बन जाएगा। जैसे आइसोपेंटेन की बात की गई है, तो आइसोपेंटेन का मतलब हो गया एक तो आइसो स्ट्रक्चर बनेगा जो तीन कार्बन से मिलकर बनता है, दो और कार्बन एक्स्ट्रा जोड़ेंगे, तो देखो C H three C H three bond bond C H, फिर C H two C H three. Clear, इस प्रकार से।
आगे देखिए, अब बात करते हैं नियो की। किसकी बात करेंगे? तो नियो समूह की। तो नियो समूह होता है कार्बन के चारों तरफ अगर अपन चार कार्बन और जोड़ दें, C H three, C H three, C H three, तो ये बन जाता है नियो समूह, ठीक है। तो ये आपका क्या है? नियो समूह है। और नियो पेंटेन क्या हो जाएगा? तो वो खुद ही नियो समूह जो है उसी को अपन नियो पेंटेन कह देंगे। क्लियर? ये देख लीजिए एक बार वापस से, आइसो ग्रुप ऐसे बनेगा, नहीं दिख रहा होगा मुझे पता है, एक मिनट है ना, दिख जाएगा अभी। ये ये लो, ये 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 जो ग्रुप है इसे तो अपन कहते हैं आइसो ग्रुप। और अगर आपने carbon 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 इस प्रकार से जोड़ दिया चारों तरफ, एक कार्बन के चारों तरफ चार कार्बन जोड़ दिए, तो उसे अपन कहते हैं नियो ग्रुप। ये क्या कहलाता है? नियो ग्रुप, ठीक है। और ये आपका क्या कहलाता है? आइसो ग्रुप कहलाता है, ठीक है। तो ये याद रखना कि इनकी रूढ़ पद्धति में आइसो नियो आते हैं। इसके अलावा जो मैंने मार्स गैस है, स्प्रिट है, वो बताए हैं, उनको भी आप याद रखिएगा। सीधे सीधे आएंगे, ये रटने की चीजें हैं, एक बार देख लीजिए और फिर बाद में याद करना पड़ेगा, ठीक। चलो इसके बाद में देखिए आईयूपीएसी नामकरण है, जिसकी बात अपन अभी आगे करते हैं। उससे पहले मैं देखना चाहूंगा कि कुछ और हो तो अपन उसकी बात कर ले, अदरवाइज आईयूपीएसी नामकरण की बात अपन जो है अब मैं चाहूंगा कि अगली क्लास के अंदर करें तो मजा आ जाएगा, क्योंकि आईयूपीएसी नामकरण को समझना पड़ेगा, कोई छोटी चीज है नहीं, काफी विस्तार से अच्छे से बात करनी पड़ेगी। तो अगली क्लास के अंदर अपन जो है इस पूरे के पूरे यूनिट को कंप्लीट कर चुके होंगे और अगली यूनिट भी जो है कल ही हो सकता है शुरू कर दी जाए, ठीक है। तो मेरा टारगेट रहेगा कि आप लोगों को जो है एग्जाम से पहले पहले आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करवा करके उपलब्ध करवा दिया जाए। तो love you all of you, please take care and please share with your friends. आप लोग अगर ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों को शेयर करेंगे तो मुझे ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा और मैं कोशिश करूंगा कि आपके एग्जाम से पहले एक और लंबी मैराथन क्लास भी लेकर के आऊं, जिससे कि आपका साइंस पूरी हो जावे। धन्यवाद।